एक जंगल में चिंकी चिड़िया और उसके बहुत से दोस्त हंसी खुशी रहते थे। सब एक दूसरे की मदद करते, सुख दुख बांटते और खूब मज़े करते। फिर एक दिन सोनू को कहीं से पता चला कि कुछ समय बाद अनाज की खासी किल्लत होने वाली है। सारे जंगल के परिंदे बहुत परेशान हो गए, लेकिन उन सब परिंदों में चिंकी बहुत समझदार थी। वो सब परिंदों से कहती है, दोस्तों, इस तरह परेशान होने से बेहतर है हम सब मेहनत करते और मेहनत करके बहुत सा अनाज इकट्ठा कर लेते हैं। इस तरह काफ़ी दिन बहुत अच्छे से गुजर जाएंगे। लेकिन उन सब परिंदों में बबलू बहुत आलसी कौवा था। बबलू सबको कहता है, ये सब अफवाहें हैं, चिंकी की तो आदत है अफवाहों पे परेशान होना और सबको परेशान करना। इस तरह किसी ने ध्यान नहीं दिया और एक दिन ऐसा ही हुआ। आसपास के जंगलात से और परिंदों के इलाकों से अनाज की कमी हो गई। जिन जिन परिंदों ने अनाज इकट्ठा किया था वो कुछ समय तक सब ने मिल बांट कर खा लिया। जब सब खत्म हो गया तो सारे परिंदे परेशान हो गए कि अब अपना पेट कैसे भरेंगे। चिंकी और सोनू जंगल से कुछ दूर एक कुएं के पास अनाज ढूंढने जाती हैं। कुछ ना मिलने पर कुएं के करीब बैठ के चिंकी सोनू से कहती है, सोनू, अब तो कोई रास्ता नहीं, ये अनाज की कैसी किल्लत है, ना जाने कैसा काल पड़ गया है कि खाने को एक दाना भी नहीं मिल रहा। बिल्कुल ठीक कह रही हो तुम चिंकी, अगर बबलू ने सबको बहकाया ना होता और सबने हमारी मदद की होती तो कुछ दिन का और अनाज जमा हो जाता। बस सोनू, अब तो ऊपर वाला ही मदद कर सकता है। ये दोनों आपस में बातें कर रही होती हैं कि फिर उन्हें किसी के रोने की आवाज़ आती है। चिंकी उड़कर आवाज़ को ढूंढती है तो वो आवाज़ एक दरख्त की होती है। चिंकी चिड़िया दरख्त से रोने की वजह पूछती है। तुम भली चिड़िया लगती हो, कई समय से बारिश ना होने की वजह से बहुत प्यासा हो गया हूँ मैं। अगर दो दिन और पानी ना मिला तो मेरी मृत्यु हो जाएगी। क्या तुम मेरी मदद करोगी? चिंकी ने फौरन हाँ कहा। जी, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ, आप मुझे बताएं। थोड़ी दूर जिस कुएं के पास तुम बैठी बातें कर रही थी, मुझे वहाँ से पानी ला के दो। चिंकी और सोनू बहुत मुश्किल से वहाँ रखे बर्तन को भरती हैं और पानी ले जाकर दरख्त में डालती रहती हैं। पानी डालते ही दरख्त तरोताज़ा हो जाता है। वो एक जादुई दरख्त होता है। तुम दोनों का बहुत शुक्रिया। क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ?
जी, हमारे जंगल में अनाज की कहत पड़ गई है, सब परिंदों के पास खाने को भी कुछ नहीं है। चिंता मत करो चिंकी, मैं एक जादुई darakht हूँ। तुमने मुझे पानी दिया, अब मैं तुम्हारी मदद करूँगा। इसके बाद darakht अपने अंदर दस फल उगाता है और चिंकी से कहता है, तुम नौ को, नौ फलों को इनमें से तोड़ लो और सब मिलकर थोड़ा थोड़ा खा लो और याद रखना पूरे दस फल कभी भी मत तोड़ना। चिंकी और सोनू darakht का शुक्रिया अदा करके फल लेकर जंगल में वापसी चले जाते हैं और अपने दोस्तों के साथ मिलकर खाती हैं और सारी कहानी भी बता देती हैं। चिंकी चिड़िया और उसके दोस्त सब मिलकर एक एक दिन की ड्यूटी लगा देते हैं, darakht को पानी देने की और फिर फल तोड़कर लाने की। चिंकी सबसे कहती है, तुम सब darakht की बात को कभी मत भूलना और नौ फल ही तोड़ना, कभी लालच मत करना। फिर एक दिन बबलू कौवे की बारी आती है। वो जाता है, पानी देता है और नौ फल को तोड़ लेता है, लेकिन वहीं रुककर कुछ समय सोचने के बाद अपने साथ आई बंसी को किसी काम से दूर भेज देता है और दसवां फल भी तोड़ लेता है और मन ही मन सोचता है, सबसे छुपकर रात को खाऊंगा, इस तरह किसी को बांटना भी नहीं पड़ेगा। उसी समय darakht की एक शाख निकलकर बबलू को पकड़ लेती है और दंड देती है, तुम अब कभी उड़ नहीं पाओगे बबलू। बबलू उसी समय रोना पीटना शुरू कर देता है, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई। लेकिन darakht बहुत गुस्से में होता है और बबलू की कोई बात नहीं सुनता। बंसी जैसे ही लौटती है, ये सब देखकर परेशान हो जाती है और चिंकी और बाकी दोस्तों को darakht के पास बुला लाती है। जैसे ही सब आते हैं, darakht चिंकी से कहता है, लालच बुरी बला है, मैंने कहा था ना दस फल कभी मत तोड़ना, लेकिन तुम्हारा दोस्त बबलू नहीं माना और उसने दसवां फल भी तोड़ लिया। सब मिलकर माफिया मांगते हैं। darakht मान तो जाता है, लेकिन फल देने से इनकार कर देता है। चिंकी और सारे दोस्त मिलकर बहुत चिंतित हो जाते हैं कि अब क्या करें, लेकिन चिंकी की ईमानदारी देखकर darakht उसे चंद फलों के बीज देता है और चिंकी से कहता है, इन बीजों को जंगल में ले जाकर ज़मीन में गाड़ दो और मेहनत करो, कुछ समय बाद तुम्हें अच्छा फल मिलेगा। चिंकी और उसके दोस्त ऐसा ही करते हैं। darakht का शुक्रिया अदा करके बीज ले जाते हैं और बहुत मेहनत करते हैं और उन्हें उसका फल भी मिलना शुरू हो जाता है और बबलू को भी उसकी लालच की सज़ा मिल जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें।